घर की इस दिशा में भूल कर भी ना रखे यह चीजें, वरना पछताना पड़ेगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं योगिता आपका creativebhagwan में स्वागत करती हूँ। घर में किस दिशा में कौन सी चीजें रखनी चाहिए यह बड़ा ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि हर एक चीज जो सकारात्मक ऊर्जा और नकारात्मक ऊर्जा से बनी होती है, हर एक चीज को एक अलग सी ऊर्जा होती है, इसका ऊर्जा का एक संचार बना रहता है। इसलिए फ्रेंड्स, घर में हम जो भी चीज रखते हैं वह हमारे लिए अच्छी है या नहीं, वह अच्छी साबित होगी कि, कि नहीं, यह सोच के ही उस दिशा में यह चीज रखनी चाहिए। पूरब, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, यह चारों दिशाओं के अलावा इनकी उपदिशा भी बहुत ही महत्वपूर्ण रखती है। वह है ईशान कोण, नैऋत्य, आग्नेय, वायव्य। यह दिशा हमें यह दर्शाती है कि कौन सी दिशा में कौन सी चीज बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए और कोई ऐसी चीज होती है जो उस दिशा में रखना बहुत ही शुभ और महत्वपूर्ण माना जाता है। जैसे कि हमारा पूजाघर। पूजाघर अगर ईशान कोण में रखा जाए तो वह बहुत ही शुभ माना जाता है। वैसे ही उत्तर पूर्व दिशा मतलब ईशान कोण में भी ऐसी हमने चीजें रखने से बचना चाहिए। जैसे कि अगर आपने ऐसी कोई चीज रख दी हो तो आपको भुगतना पड़ेगा और पछताना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, ईशान कोण भगवान की दिशा होती है, यह दिशा पूजनीय होती है, इसलिए इस दिशा में आपने चप्पल जूते बिल्कुल नहीं रखनी चाहिए। इस दिशा में चप्पल जूते के स्टैंड भी रखने नहीं चाहिए, क्योंकि यह भगवान की दिशा होती है, बहुत ही शुभ और पवित्र पूजनीय दिशा मानी जाती है। अगर आपने इन दिशाओं में ऐसी चीजें रख दी हो तो हमें पछताना पड़ेगा, क्योंकि इस दिशा में रखी हुई इन चीजों की वजह से माता लक्ष्मी हमारे घर प्रवेश नहीं करती है और इस वजह से इन चीजों से हमारे घर में नकारात्मक ऊर्जा रहती है। साथ ही दरिद्रता माता भी घर के अंदर प्रवेश करती है। इस दिशा में हमने पत्थर की चीजें भी नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि पत्थर ज्यादा वजनदार होता है और हेवी चीजें यहाँ रखने से माता लक्ष्मी की यह दिशा होती है। आप चाहे तो उत्तर दिशा की ओर या ईशान कोण में भी यह अगर पत्थर की चीजें जो हेवी है, ज्यादा वजनदार है, ऐसी चीजें अगर आपने रख दी होगी तो उससे माता लक्ष्मी क्रोधित होती है। ईशान कोण में हमने ज्यादा गंदगी भी नहीं करनी चाहिए। हमारा घर होना चाहिए जहाँ खुशहाली बनी रहे, हमारा घर देखते ही प्रसन्न लगे, घर का माहौल खुशहाली से भरा हो, ऐसा हमें लगना चाहिए। और हमारे उत्तर पूर्व दिशा में जैसे कि ईशान कोण में हमारा टॉयलेट बाथरूम भी नहीं होना चाहिए। इससे हमारे घर में पितृदोष लगता है, ग्रह दोष भी निर्माण होता है।
टॉयलेट बाथरूम बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि टॉयलेट बाथरूम के अंदर से नकारात्मक शक्ति ज्यादा फैलती है। इसलिए हमेशा हमारा टॉयलेट बाथरूम यूज होने के बाद इसका दरवाजा बंद करके ही रखें। अगर आपने टॉयलेट बाथरूम के दरवाजे ज्यादा देर तक खुले रखे तो हमारे घर में नकारात्मक शक्ति ज्यादा फैलती है और उसका संचार भी ज्यादा होता रहता है। इसी तरह से हमारे उत्तर पूर्व दिशा में दवाइयां भी रखना मना है, क्योंकि दवाइयां हमें हमारी सेहत के लिए अच्छी लगती ही है और लेनी ही पड़ती है, लेकिन इस दिशा में दवाइयां रखने से हमारे सेहत पर बुरा असर पड़ता है, क्योंकि जिन दवाइयों को हम अच्छी सेहत बनाने के लिए लेते हैं वही हमारे सेहत पर बुरा असर डाल सकती है, बुरा प्रभाव इसका पड़ सकता है। इसलिए फ्रेंड्स, आप इस दिशा में दवाइयां बिल्कुल ना रखें। यह दिशा है भगवान की दिशा। आप इस दिशा में पूजाघर रख सकते हैं। आप इस दिशा में पूजनीय जो स्थान होता है, इस दिशा में आप किताबें रख सकते हैं। इस दिशा में अच्छी चीजें रखने से हमारे घर में माता लक्ष्मी की कृपा दृष्टि बनी रहेगी और हमारे घर की तरक्की भी होगी। तो फ्रेंड्स, यह वीडियो कैसे लगा यह कमेंट्स करके जरूर बताइए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो creativebhagwan को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।